जय हिंद। आज हम पढ़ने वाले हैं MP police कांस्टेबल एग्जाम 2022 में 6 फरवरी 2022 की nd शिफ्ट में पूछे गए प्रश्न। यहाँ थोड़ी सी nd शिफ्ट में पूछे गए जो प्रश्न है, इससे पहले मैं आप लोगों के लिए एक खुशखबरी की बात बता दूं कि अभी जिन लोगों के एग्जाम होना बाकी है तो दोस्तों अब पेपर आने लगा है सरल। क्या आने लगा है? सरल। अभी तक जितना टफ था एग्जाम अब उससे ज़्यादा हो चुका है सरल। तो आज का जो हाईएस्ट स्कोर था वह था 89। कितना था? 89, और यह एक गर्ल्स कैंडिडेट का था, स्कोर था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पेपर अब सरल आने लगा है और आप लोगों से सिर्फ वही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं MP GK के, जो कि हमने आपको MP GK की pdf में प्रोवाइड कराए हैं। तो जिन भी लोगों ने अभी तक वह pdf नहीं पढ़ी है, आप सब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके उस pdf को जरूर पढ़ लें। MP GK के जितने भी क्वेश्चन है सभी इसी pdf से पूछे जा रहे हैं। देखिए मैं बताता जाऊंगा कौन कौन से क्वेश्चन हमने आपको करा दिए हैं। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, अंतरी में किसका मकबरा है? अंतरी ग्वालियर, ग्वालियर के अंतरी में किसका मकबरा है? तो इसका आंसर होगा मोहम्मद गौस का। अंतरी में मोहम्मद गौस का मकबरा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर हमारा, गेट की स्थापना कब हुई थी? पूछा गया है गेट की स्थापना कब हुई थी, तो आंसर होगा वर्ष 1947 में गेट की स्थापना हुई थी और यह सभी ऑप्शन भी दिए गए थे। और 1947 में 23 देशों ने मिलकर गेट की स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में बैडमिंटन एकेडमी कहाँ स्थित है? आंसर होगा इंदौर में। मध्य प्रदेश में बैडमिंटन एकेडमी इंदौर में स्थित है। यह वाला क्वेश्चन भी हमने आपको अभी दो या तीन दिन पहले MP GK के वीडियो में कराया था और MP GK की pdf में भी यह क्वेश्चन है, तो तुरंत वह pdf आप सभी पढ़ लें ताकि आपके MP GK के जितने भी क्वेश्चन है वह बिल्कुल क्लियर हो सके। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि हमारे चैनल पर एमपी फॉरेस्ट एग्जाम और एमपी एसआई एग्जाम्स के वीडियोस भी अब अपलोड किए जाने लगे हैं। इनकी तैयारी के लिए MP GK के बेस्ट क्वेश्चंस के वीडियो और मॉडल सेट पेपर भी अपलोड किए जाने लगे हैं। तो जो भी एमपी फॉरेस्ट एग्जाम और एमपी एसआई एग्जाम की तैयारी कर रहा है वह तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आप लोगों की तैयारी और बेहतर हो सके। पटवारी एग्जाम के जल्द ही अपलोड किए जाएंगे वीडियो और एमपी हाईकोर्ट के तो ऑलरेडी चल ही रहे हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, मध्य प्रदेश में बिलियर्ड्स एकेडमी कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है भोपाल में। मध्य प्रदेश में बिलियर्ड्स एकेडमी भोपाल में स्थित है। तो मध्य प्रदेश के खेलों से संबंधित दो प्रश्न आज के पेपर में पूछे गए थे। सुबह वाली शिफ्ट में भी एक प्रश्न पूछा गया था, कल भी प्रश्न पूछा गया था। तो मध्य प्रदेश से खेलों से संबंधित जो महत्वपूर्ण वीडियो है, यदि आपने उसे अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके उसे देख लें, क्योंकि अब खेलों से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, 1974 में कोलकाता में प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? 1974 में कोलकाता में जो भारत का प्रथम उच्च न्यायालय खोला गया उसके मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो आंसर होगा एलिजा इम्पे। 1974 के कोलकाता के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे एलिजा इम्पे और 1973 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत इस हाईकोर्ट की स्थापना की गई थी। और यह हाईकोर्ट किसके समय पर स्थापित किया गया था? तो बारन हेस्टिंग के समय। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, बाजीराव की समाधि कहाँ स्थित है? तो देखिए यह वाला क्वेश्चन अभी हमने आपको MP GK का जो कंप्लीट यहाँ पर हमने आपको हिस्ट्री वाला एक वीडियो अभी दिया था दो दिन पहले, तो कंप्लीट हिस्ट्री में हमने आपको बताया था कि हिस्ट्री जरूर पढ़ के जाएंगे, जिसमें सिर्फ मात्र 80 क्वेश्चन थे और वह सभी एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं कांस्टेबल एग्जाम में। तो यह क्वेश्चन भी वहीं पर था और मैंने कहा था कि यह क्वेश्चन आने वाली शिफ्टों में किसी न किसी दिन जरूर छपकर आएगा और आज आ चुका है। तो बाजीराव की समाधि कहाँ स्थित है? रावेर खेड़ी खरगोन में स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार मध्य प्रदेश में वन का क्षेत्रफल कितना है? तो इसका जो राइट आंसर वह है सतहत्तर हजार चार सौ बयासी वर्ग किलोमीटर, जो कि राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का पच्चीस दशमलव एक चार प्रतिशत है। और मध्य प्रदेश राज्य में भारत में सर्वाधिक वन क्षेत्रफल है। मध्य प्रदेश के वन क्षेत्रफल में सर्वाधिक वृक्ष सागौन वृक्ष पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा एमआरआई का फुल फॉर्म क्या होता है यह पूछा गया था। तो आज का पेपर काफी सरल था दोस्तों और आने वाली शिफ्टें अब जो हैं काफी सरल हो चुकी हैं। तो आप मिश्रण एलिगेशन जो आपका चैप्टर है मिश्रण का वह बिल्कुल अच्छे से करके जाएं, क्योंकि अब इसमें दो या तीन दिन से चार से पांच में से मिश्रण के पूछे जा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया था एमआरआई का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आंसर होगा मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेज। एमआरआई का फुल फॉर्म होता है magnetic resonance image. Next question यहाँ पर है हमारा, परमाणु क्रमांक छप्पन किस तत्व का है? यह पूछा गया था कि परमाणु क्रमांक छप्पन किस तत्व का, आंसर होगा बेरियम तत्व का। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, तो निम्न में से जल जनित रोग कौन सा है? तो चार ऑप्शन आपको दिए गए थे और पूछा गया था जल जनित रोग कौन सा है, तो इसके ऑप्शन हमें नहीं मिल पाए इसलिए, लेकिन उन ऑप्शनों में से कोई एक आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था शहाबुद्दीन का मकबरा कहाँ स्थित है, और यदि या तो से एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो यह क्वेश्चन भी हमें मिल गया था, तो हमने आपके लिए लेकर आए हैं। देखिए बिल्लियां या तो कुशल है या अकुशल है। क्या पूछा गया था? बिल्लियां या तो कुशल है या अकुशल है, और इसमें चार ऑप्शन दिए गए थे, बिल्लियां कुशल है, बिल्लियां कुशल नहीं है, बिल्लियां अकुशल है और बिल्लियां अकुशल नहीं है। तो देखिए आप इसे ए मान सकते हैं और इसे बी मान सकते हैं। तो पहले वाले ए के लिए बिल्लियां कुशल है तो इसे ए मानेंगे, बिल्लियां कुशल नहीं है तो इसे आप मानेंगे ए नॉट, बिल्लियां कुशल नहीं है। और सी वाले के लिए बिल्लियां कुशल है तो इसे बी मानेंगे और बिल्लियां कुशल नहीं है तो इसे बी नॉट मानेंगे। अब इसे हल करने का तरीका क्या होता है, तो देखिए इसके लिए सिर्फ दो ही कंडीशन होती है, या तो ए बी या तो बी नॉट ए बी। मतलब अगर सही दिशा की बात की जाए तो ए से बी सही होगा, और अगर नहीं की बात की जाए, जैसे कि मान लीजिए कि बिल्लियां कुशल है तो ए से बी सही होगा, बिल्लियां कुशल नहीं है, नहीं की बात की जाएगी जब नॉट की बात, तो बी से ए सही होगा। तो यदि आप लोगों को इससे रिलेटेड वीडियो चाहिए दोस्तों तो आप कमेंट करके बताएंगे, तो मैं आपके लोगों के लिए इस चैप्टर से भी रिलेटेड वीडियो जरूर लेकर आऊंगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन के बटन भी जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। जय हिंद दोस्तों।